नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 22 मार्च, दिन शुक्रवार। खबरों के उभरने से पहले आप सभी को बिहार दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। अब एक नजर सुर्खियों पर। आज है बिहार दिवस, ये होगा खास। बालू के किल्लत को खत्म करने के लिए बिहार सरकार इन घाटों के नीलामी की कर रही तैयारी। बीपीएससी टीआरई 3.0 की 5 अप्रैल को होने वाली परीक्षा हुई स्थगित। आठवीं उत्तीर्ण बच्चे अब अपनी ही पंचायत के स्कूल में नौवीं में ले सकेंगे नामांकन। मनोज वाजपेयी के इस अपकमिंग फिल्म का फैंस बेसब्री से कर रहे इंतजार। आज से आईपीएल का आगाज, ओपनिंग सेरेमनी में ये सितारे दिखाएंगे अपना जलवा। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज है बिहार दिवस, ये होगा खास। आज यानी कि 22 मार्च को हर साल बिहार दिवस के रूप में मनाया जाता है। बता दें कि आज का दिन बिहार राज्य के गठन को चिन्हित करता है। ऐसे तो 1912 में 19 मार्च को बिहार राज्य का गठन किया गया था। इस समय ब्रिटिश सरकार द्वारा पहली बार इस क्षेत्र को बंगाल से अलग कर दिया गया था और इसे एक स्वतंत्र राज्य बना दिया गया था। लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा वर्ष 2010 से बड़े पैमाने पर हर साल 22 मार्च को बिहार दिवस मनाना शुरू कर दिया गया। आपको बता दें कि इस अवसर पर विभिन्न विभागों द्वारा अपने स्तर पर कई कार्यक्रम किए जा रहे हैं। वहीं शिक्षा विभाग द्वारा सभी जिलों में प्रखंड स्तर पर क्विज और अन्य प्रतियोगिता का आयोजन हो रहा है। हालांकि सभी कार्यक्रमों के दौरान आचार संहिता का भी खास ख्याल रखा जा रहा। आपको बता दें कि इस बार लोकसभा चुनाव और लागू हुए आचार संहिता के कारण राज्य स्तर पर कोई कार्यक्रम आयोजित नहीं हो रहे हैं। वहीं सीएम नीतीश ने भी बिहार दिवस की बधाई दी है और मुख्यमंत्री ने कामना की है कि बिहार निरंतर प्रगति और समृद्धि के पथ पर आगे बढ़ते रहे। ओआईसीएल ने 100 प्रशासनिक अधिकारी के लिए निकाली भर्ती। स्केल एक के पदों के अंतर्गत 100 प्रशासनिक अधिकारियों की भर्ती के लिए भारत सरकार के सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनियों में से एक ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड यानी कि ओआईसीएल द्वारा अधिसूचना जारी की गई है। आवेदन प्रक्रिया 21 मार्च से शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 12 अप्रैल 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार oriental insurance dot O R G dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आपसे आवेदन शुल्क के रूप में हजार रुपए लिए जाएंगे। हालांकि जो आरक्षित वर्ग से ये आवेदन कर रहे हैं उनसे दो सौ पचास रुपए लिए जाएंगे। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों की शैक्षणिक योग्यता संबंधित विषय में स्नातक या पीजी प्रोफेशनल योग्यता होनी चाहिए। भर्ती से संबंधित अधिक और सटीक जानकारी के लिए आप इसकी अधिसूचना और आधिकारिक वेबसाइट को जरूर देखें। बीपीएससी टीआरई 3.0 की 5 अप्रैल को होने वाली परीक्षा हुई स्थगित। पिछले दो चरण के शिक्षक बहाली परीक्षा में बीपीएससी जिस तरह से एक्टिव दिख रही थी, उतनी एक्टिव तीसरे चरण की शिक्षक बहाली परीक्षा में नहीं दिख रही है। आपको बता दें कि तीसरे चरण की शिक्षक बहाली परीक्षा बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा 5 अप्रैल को होने वाली थी। इस परीक्षा के तहत माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, अनुसूचित जाति और जनजाति कल्याण विभाग के तहत संचालित होने वाले विद्यालयों में अध्यापक पद के लिए नियुक्ति होती है, लेकिन अब इस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। वहीं 15 मार्च को प्राथमिक और मध्य के लिए आयोजित हुई परीक्षा के पेपर लीक का मामला सामने आने के कारण ये परीक्षा रद्द हुई थी। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे ऋचा सोनी के बारे में। ऋचा सोनी एक भारतीय टेलीविजन अभिनेत्री हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत शरारत से की थी। वे कलर्स टीवी के डेली शो भाग्य विधाता में बिंदिया की भूमिका के लिए भी जानी जाती थी। वे नचले विद सरोज खान सीजन दो बदलते रिश्तों की दास्तां, जाट की जुगनी और सिया के राम जैसे शो में भी नजर आ चुकी हैं। उन्होंने द साइलेंट स्टैचू जैसे लघु फिल्मों में भी काम किया है और उन्होंने दूसरे झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2019 में लघु फिल्म श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार भी जीता है। वे एक प्रशिक्षित कथक डांसर भी हैं। अब तक उन्होंने दो अलग अलग भाषाओं हिंदी और तेलुगु में भी काम किया है। बालू के किल्लत को खत्म करने के लिए बिहार सरकार इन घाटों की नीलामी की कर रही तैयारी। पटना जिले में गंगा और सोन नदी के अलावे पुनपुन और दरधा नदी किनारे के घाटों को नीलाम करने की योजना बना रही है, ताकि प्रदेश में बालू के किल्लत को दूर किया जा सके। इस नीलामी के लिए निविदा की प्रक्रिया खान एवं भूतत्व विभाग द्वारा शुरू की जा चुकी है। विभाग के मुताबिक निविदा की प्रक्रिया पटना में विभिन्न नदियों के 150 से अधिक घाटों के लिए शुरू हुई है। निविदा प्रपत्र 10 अप्रैल तक भरे जा सकते हैं। जिला सर्वे रिपोर्ट पर संबंधित घाटों के लिए अनुमोदन दिया जा चुका है। आपको बता दें कि इस वर्ष अभी तक 35 जिलों के दो सौ छिहत्तर बालू घाटों की नीलामी हुई है। आपके अनुसार बालू घाटों की नीलामी करने से बिहार में बालू की हो रही किल्लत में कमी आएगी? हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। चुनाव के दौरान सड़क सुरक्षा के नियमों को तोड़ने वालों पर इस टेक्नोलॉजी से रखी जाएगी नजर। परिवहन और पुलिस लोकसभा चुनाव के दौरान सड़क सुरक्षा के नियमों का उल्लंघन करने वालों पर नजर रखेगी। सड़क सुरक्षा के नियमों का उल्लंघन करने वालों के लिए ई चलानिंग व्यवस्था को प्रभावी करने के साथ ही कई लेटेस्ट टेक्नोलॉजी भी लाए गए हैं। इस 5G युक्त हैंड हेल्ड डिवाइस से जुर्माना भी लगेगा। इसके लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ परिवहन विभाग द्वारा इकरारनामा हुआ है। इस समझौते के तहत 5G युक्त हैंड हेल्ड डिवाइस को एसबीआई द्वारा परिवहन विभाग और ट्रैफिक पुलिस को उपलब्ध करवाया जाएगा। इस संबंध में परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल द्वारा बताया गया कि सड़क सुरक्षा के दृष्टिकोण से ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों पर कार्रवाई के लिए हैंड हेल्ड से ई चालानिंग की जा रही है। निर्वाचन के दौरान भी उल्लंघनकर्ताओं पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। कृषि विभाग उद्यान के आवेदन की बढ़ी अंतिम तिथि। कृषि विभाग उद्यान निदेशालय के अधीन प्रखंड उद्यान पदाधिकारी के कुल 318 पदों पर बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा भर्ती निकाली गई है। आवेदन प्रक्रिया 1 मार्च 2024 से शुरू थी और आवेदन करने की अंतिम तारीख 21 मार्च 2024 थी, लेकिन अब इसे विस्तारित करके 24 मार्च 2024 कर दिया गया है। इच्छुक उम्मीदवार www.bpsc.bihar.gov.in B I H dot N I C dot I N पर आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा और साक्षात्कार के आधार पर होगा। भर्ती से संबंधित अधिक और सटीक जानकारी के लिए इसकी अधिसूचना और आधिकारिक वेबसाइट को जरूर देखें। आठवीं उत्तीर्ण बच्चे अब अपनी ही पंचायत के स्कूल में नौवीं में ले सकेंगे नामांकन। आठवीं उत्तीर्ण बच्चों का नौवीं में नामांकन उसी पंचायत के उच्च माध्यमिक विद्यालय में अब करवाया जाएगा। इस संबंध में शिक्षा विभाग द्वारा सभी जिलों को निर्देश दिए गए हैं। बच्चे अपनी पंचायत के उच्च माध्यमिक विद्यालय में ही नामांकन करवाएं, इसके लिए प्रचार प्रसार करने की बात भी कही गई है। विशेष परिस्थिति में ही अभिभावकों के अनुरोध पर अपनी पंचायत से बाहर के विद्यालय में बच्चों का नौवीं में नामांकन किया जाएगा। बच्चे अपनी ही पंचायत के विद्यालयों में पढ़ाई करें, यही इसका मकसद है। इस संबंध में जिला शिक्षा पदाधिकारियों को विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने पत्र भी लिखा है। बिहार की इस बेटी ने विश्व भर में बिहार का लहराया परचम। एक बार फिर से बिहार की बेटी ने विश्व भर में देश के साथ साथ बिहार का नाम भी रोशन किया है। साथ ही संयुक्त राष्ट्र तक अपनी प्रतिभा के बदौलत पहुंच बनाने में सफल रही हैं। दरअसल सत्रह वर्षीय जानवी, जो बिहार के मुजफ्फरपुर कटरा प्रखंड की रहने वाली है, उन्हें संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष ने अपने कैंपेनर की सूची में स्थान दिया है। जानवी वैश्विक लैंगिक समानता कार्यकर्ता और लेखिका हैं। आपको बता दें कि केवल दस महिलाओं की ही पूरे भारत में इसमें जगह मिली है। ये सभी महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में कार्यरत हैं। इस कैंपेन का हिस्सा बिहार में जानवी के अलावा गायिका मैथिली ठाकुर भी बनी है। के के पाठक के इस नए फरमान से एक बार फिर शिक्षकों में दिखी नाराजगी। एक बार फिर से के के पाठक के नए फरमान में स्कूल में कार्यरत शिक्षकों के बीच फिर से नाराजगी दिखी है। दरअसल राज्य शिक्षा एवं शोध परिषद के तरफ से पत्र जारी कर शिक्षकों के प्रशिक्षण का शेड्यूल जारी किया गया है। इस शेड्यूल के मुताबिक शिक्षकों को छह दिवसीय प्रशिक्षण दिया जाएगा। छह दिवसीय प्रशिक्षण अवधि की तारीख 25 मार्च से लेकर 30 मार्च तक रखी गई है। आपको बता दें कि 25 और 26 मार्च को होली का अवकाश है और होली में भी छुट्टी नहीं मिलने के कारण प्रशिक्षण लेने वाले शिक्षकों में इसका आक्रोश देखने को मिल रहा है। शिक्षकों के मुताबिक होली के दिन प्रशिक्षण का शेड्यूल जारी करना सही नहीं है। आपको बता दें कि शिक्षा मंत्री सुनील कुमार से इस संबंध में शिक्षक नेता आनंद पुष्कर ने मुलाकात की है। उन्होंने आश्वासन दिया है कि इस मामले पर निर्णय लिया जाएगा। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे जालान हाउस के बारे में। जालान हाउस जिसे किला हाउस के नाम से भी जाना जाता है, इस भवन में हीरे जवाहरात तथा चीनी वस्तुओं को संग्रहित किया गया है। ये बेशकीमती जवाहरातों को संग्रहित करके बनाया गया एक निजी संग्रहालय है, जिसे दीवान बहादुर राधा कृष्ण जालान द्वारा शेरशाह सूरी के किले के टूटे हुए अवशेष पर बनाया गया था, जिसकी अद्भुत कलाकारी अविस्मरणीय है। इसकी सुंदरता किसी भी पर्यटक के मन को लुभाने के लिए काफी है। यहाँ के दीवारों की नक्काशी तथा अद्भुत कलाकारी को देखने के लिए विश्व भर से लोग आते हैं। इस संग्रहालय को सैकड़ों प्रकार के कीमती धातुओं, सोना, चांदी के जेवरात तथा महंगे धातुओं का उपयोग करके बनाया गया है, जो संग्रहालय की सुंदरता में चार चांद लगाए हुए हैं। ये संग्रहालय बिहार की राजधानी पटना में स्थित है।
मनोज वाजपेयी के इस अपकमिंग फ़िल्म का फैंस बेसब्री से कर रहे इंतज़ार। बिहार से अपना संबंध रखने वाले अभिनेता मनोज वाजपेयी के फ़िल्मों का इंतज़ार उनके फैंस काफ़ी बेसब्री से कर रहे हैं। अब इस बार फैंस मनोज वाजपेयी की अपकमिंग फ़िल्म भैया जी का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। आपको बता दें कि इस फ़िल्म में मनोज वाजपेयी अपने अलग अलग अवतार में दिखने वाले हैं। इस फ़िल्म का पहला लुक जब सामने आया था तो एक्टर का गुस्से वाला अंदाज देखने को मिला था। मनोज वाजपेयी के इस अंदाज को देखकर फैंस और भी ज़्यादा उत्साहित हैं। इकतीस मार्च तक ये पाँच जोड़ी ट्रेनें रहेंगी रद्द। पूर्वी मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार ने जानकारी दी है कि पूर्व मध्य रेल के सोनपुर, समस्तीपुर, दानापुर रेल मंडलों से चलने वाली आधा दर्जन पैसेंजर ट्रेनों के परिचालन में बदलाव किया गया है। वीरेंद्र कुमार ने बताया है कि तकनीकी कारणों से इकतीस मार्च तक पाँच जोड़ी पैसेंजर special ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है। वहीं कुछ ट्रेनों के परिचालन में बदलाव की खबर सामने आई है। जो ट्रेनें रद्द हुई हैं उसमें शून्य पाँच पाँच शून्य पाँच Samastipur Muzaffarpur MEMU passenger special train, शून्य पाँच दो तीन तीन Barauni Samastipur DEMU passenger special, शून्य पाँच दो तीन चार Samastipur Barauni DEMU passenger special, शून्य पाँच दो चार पाँच सोनपुर छपरा मेमू पैसेंजर, शून्य पाँच दो चार छः Chhapra Sonpur MEMU passenger special, शून्य पाँच पाँच शून्य छः Muzaffarpur Samastipur MEMU passenger special ट्रेनें शामिल हैं। आचार संहिता का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ आप यहां कर सकते हैं शिकायत। लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद पूरे देश में चुनावी माहौल गर्म है। आचार संहिता भी लागू हो चुके हैं। इस आचार संहिता के तहत बड़े से बड़े राजनीतिक दल, मंत्री और विधायक, सांसद से लेकर आम लोगों को भी कई बातों का ख्याल रखना काफी जरूरी होता है। इस दौरान कोई भी किसी से जबरदस्ती वोट नहीं मांग सकता। अगर वोट के लिए कोई भी आपको परेशान करता है या आचार संहिता के नियमों का उल्लंघन करता दिखाई देता है तो आप इसकी शिकायत कर सकते हैं। आम लोगों की मदद के लिए चुनाव आयोग द्वारा सी विजिल ऐप भी तैयार किया गया है। इस ऐप के जरिए आप चुनाव से जुड़े कोई भी शिकायत बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। इस ऐप पर शिकायत दर्ज करने पर आपकी शिकायत सीधे कंट्रोल रूम पहुंचेगी। यदि जांच में शिकायत सही पाई गई तो मामले की कार्रवाई की जाएगी। इकतीस मार्च रविवार को भी खुले रहेंगे बैंक, जानिए क्यों। भारतीय रिजर्व बैंक ने देश के सभी बैंकों को रविवार इकतीस मार्च 2024 के दिन खोलने के निर्देश दिए हैं ताकि सरकारी कामकाज पूरे किए जा सके। आरबीआई के इस निर्देश के बाद 31 मार्च को पड़ने वाले रविवार के दिन भी देश के सभी बैंक की शाखाएं खुली रहेंगी। आपको बता दें कि 31 मार्च चालू वित्त वर्ष का अंतिम दिन है, इसलिए आरबीआई द्वारा 31 मार्च को पड़ने वाले रविवार के दिन भी बैंक खुले रखने के निर्देश दिए गए हैं। आरबीआई द्वारा कहा गया है कि भारत सरकार ने सरकारी प्राप्तियों और भुगतान से संबंधित बैंकों की सभी शाखाओं को 31 मार्च रविवार के दिन लेन देन के लिए खुला रखा है ताकि वित्त वर्ष 2023-24 में प्राप्तियों और भुगतान से संबंधित सभी सरकारी लेन देन का हिसाब रखा जा सके।
बारिश के कारण तापमान में हुआ गिरावट। बिहार में बीते कुछ दिनों से बारिश के कारण मौसम में बदलाव देखने को मिल रहे हैं। पटना समेत प्रदेश में कई जगहों पर काले बादल और फिर दिन चढ़ते चढ़ते बारिश का सिलसिला देखने को मिल रहा था। बारिश के कारण तापमान में भी गिरावट देखी गई और ठंड का एहसास होने लगा। हालांकि बीते दिन मौसम पहले से कुछ साफ रहा और पटना समेत प्रदेश में और भी कई जगहों पर दोपहर के बाद से धूप खिली दिखाई दी। प्रदेश में आज भी अधिकतर जगहों पर बारिश की संभावना जताई गई है। वहीं प्रदेश में अधिकतम तापमान 26 से 28 डिग्री और 28 से 30 डिग्री और न्यूनतम तापमान 14 से 16 डिग्री और कुछ जगहों पर 16 से 18 डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। कैमूर से 6 किलो सोना हुआ जब्त। डीआरआई की टीम ने कैमूर के मोहनिया टोल प्लाजा के पास बड़ी कार्रवाई की है। इस कार्रवाई में 6 किलो सोना जब्त हुआ है। तीन दशमलव नौ चार करोड़ रुपए जब्त हुए इस सोने की कीमत बताई जा रही है। कार्रवाई के दौरान दो तस्कर डीआरआई की गिरफ्त में भी आए हैं। मिली जानकारी के मुताबिक म्यांमार से सोने की तस्करी की गई थी और उसे भारत लाया गया था। सोने की तस्करी में जिस कार का इस्तेमाल किया जा रहा था उस, उसे भी जब्त किया जा चुका है। हालांकि इस मामले में गिरफ्तार लोगों ने अभी तक सोने की तस्करी की बात को स्वीकार नहीं किया है। एटीएम से पैसे निकालते वक्त इन बातों का रखें ख्याल। कई बार कैश निकालने के लिए हम एटीएम का प्रयोग करते हैं, लेकिन कई बार एटीएम से पैसे निकालते वक्त थोड़ी भी लापरवाही के कारण हमारे बैंक खाते से पैसे साफ हो सकते हैं। इसलिए एटीएम से पैसे निकालते वक्त कई बातों का ध्यान रखना जरूरी है ताकि हम किसी तरह के ठग के शिकार ना हो। इसमें सबसे जरूरी है कि जब हम एटीएम से अपना पिन डालें तो उसे अपने हाथों से कवर जरूर कर लें ताकि आपके पिन कोई और ना देख सके। अपने एटीएम पिन को किसी के साथ भी शेयर करने से बचें। पिन बनाते वक्त अपने मोबाइल नंबर या डेट ऑफ बर्थ का इस्तेमाल करने से बचें। ये सब नंबर ठग जल्द ही पहचान कर लेते हैं और आपके बैंक खाते से पैसे उड़ा सकते हैं। आचार संहिता के उल्लंघन मामले में यूट्यूबर मनीष कश्यप को मिली जमानत। आचार संहिता के उल्लंघन मामले में प्रसिद्ध यूट्यूबर मनीष कश्यप को अब जमानत दी जा चुकी है। आपको बता दें कि मनीष कश्यप की पेश मो-, पेशी मोतिहारी कोर्ट में हुई थी। इसके बाद उन्हें जमानत मिली है। जमानत मिलने के बाद उन्होंने बताया कि मुझे घूमने तक नहीं दिया जा रहा है। यहाँ के नेताजी को ये डर सता रहा है कि यदि मैंने यहाँ पचास हजार लोगों को जुटा लिया तो मेरा नाम दिल्ली तक चला जाएगा। उन्होंने बताया कि स्थानीय मंझौलिया ग्राउंड में सभा के लिए उन्होंने दो बार परमिशन मांगी थी, लेकिन उन्हें परमिशन नहीं दिया गया है। पचास से साठ हजार लोग आने वाले थे, इसलिए इसे देखकर नेताजी डरे हुए थे। राजद में चार उम्मीदवारों के नाम की हुई घोषणा, लेकिन कांग्रेस को इसकी जानकारी नहीं। राजद द्वारा आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर चार उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया गया है। इस चार उम्मीदवारों में गया से कुमार सर्वजीत, नवादा से श्रवण कुशवाहा, औरंगाबाद से अभय कुशवाहा और जमुई से अर्चना रविदास का नाम शामिल है। आपको बता दें कि राजद ने बिना गठबंधन से बातचीत किए ही इन सभी उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की है। जब इस संबंध में बिहार कांग्रेस अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि उन्हें इस इन चार उम्मीदवारों के नाम की घोषणा के बारे में कोई जानकारी नहीं है। हालांकि अखिलेश प्रसाद सिंह ने यह भी कहा कि महागठबंधन से जल्द ही कैंडिडेट्स के नामों का ऐलान होना चाहिए।
इंटर के बच्चों के प्रदर्शन के बाद डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने दिया आश्वासन। हाल ही में शिक्षा विभाग द्वारा ये फैसला लिया गया है कि बिहार में इंटर की पढ़ाई अब केवल इंटर स्तरीय स्कूलों में की जाएगी। शिक्षा विभाग के इस नए फरमान के बाद से कई छात्र और छात्राएं आंदोलन पर उतर गए हैं और उन्होंने आंदोलन किया था। उनका कहना था कि ग्यारहवीं की पढ़ाई कॉलेज में कर चुके हैं और वहां बारहवीं में एडमिशन भी ले चुके हैं। अब सरकार कह रही है कि स्कूल में पढ़ने जाओ, कॉलेज से नाम कट काट दिए जाएंगे। लेकिन बच्चों के इस विरोध प्रदर्शन को देखते हुए डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने बच्चों से बात कर उन्हें आश्वासन दिया है। सम्राट चौधरी ने कहा है कि इंटर के जो बच्चे अभी कॉलेज में पढ़ रहे हैं उन्हें वापस स्कूल में नहीं भेजा जाएगा। आपको बता दें कि डिप्टी सीएम के आश्वासन से पहले प्रदर्शन के दौरान छात्र छात्राओं और पुलिस के बीच झड़प की खबर भी सामने आई थी। तीन दिवसीय दौरे पर दिल्ली गए सीएम नीतीश लौटे पटना। तीन दिवसीय दौरे पर दिल्ली गए सीएम नीतीश कुमार अब पटना लौट चुके हैं। उनके पटना आने के बाद चर्चा है कि जल्द ही जदयू अपने लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों का ऐलान करेगी। साथ ही अन्य एनडीए के घटक दल भी अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर सकते हैं। आपको बता दें कि 18 मार्च को सीएम नीतीश कुमार दिल्ली गए थे। चर्चा देखने को मिल रही थी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिल्ली जाने के बाद बीजेपी के नेतृत्व से मुलाकात कर सकते हैं। हालांकि सीएम नीतीश कुमार की बीजेपी के नेताओं से मुलाकात की कोई खबर सामने नहीं आई। आज से आईपीएल का आगाज, ओपनिंग सेरेमनी में ये सितारे दिखाएंगे अपना जलवा। आज से आईपीएल का आगाज होने वाला है। क्रिकेट प्रेमियों के लिए भारत में आईपीएल एक उत्सव की तरह आता है। आपको बता दें कि आज साढ़े छह बजे से सिंगर ए आर रहमान, सोनू निगम और अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ इस आईपीएल के ओपनिंग सेरेमनी में अपना रंग बिखेरते नजर आएंगे। उसके बाद साढ़े सात बजे से चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच मुकाबला देखने को मिलेगा। चेन्नई के एम चिदम्बरम क्रिकेट स्टेडियम में ये मुकाबला दोनों टीमों के बीच देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि सेरेमनी की आप live telecast Star Sports network पर भी देख सकते हैं। इसके अलावा जियो सिनेमा पर भी फ्री में आईपीएल का ये प्रोग्राम आप देख सकते हैं। आपके अनुसार इस बार आईपीएल में कौन सी टीम सबसे अच्छा प्रदर्शन कर सकती है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन आक्रमणकारी नादिर शाह ने सत्रह में अपनी सेना को दिल्ली में जनसंहार की इजाजत दी थी। कोलकाता में सन उन्नीस में पुरानी कारों की पहली रैली विंटेज कार रैली आयोजित हुई थी। इंडियन पेट्रोकेमिकल्स कॉरपोरेशन लिमिटेड का उन्नीस सौ उनहत्तर में उद्घाटन हुआ था। श्रीमती इंदिरा गांधी ने 1977 में प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दिया था। अठारह सौ चौरानवे में भारत की स्वतंत्रता के लिए चटगांव विद्रोह का सफल नेतृत्व करने वाले प्रसिद्ध क्रांतिकारी सूर्य सेन का जन्म हुआ था। उन्नीस सौ इकसठ में सोलहवीं लोकसभा सांसद और वर्तमान जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री जुएल उरांव का जन्म हुआ था। 2007 में भारतीय दार्शनिक उपलूरी गोपाल कृष्ण मूर्ति का निधन हुआ था। 1971 में स्वतंत्रता सेनानी हनुमान प्रसाद पोद्दार का निधन हुआ था। 1977 में केरल के प्रसिद्ध कम्युनिस्ट नेता और भारत के स्वतंत्रता सेनानी ए के गोपालन का निधन हुआ था।
जरूरी मैसेज और अलर्ट हो रहे हैं मिस तो फोन में तुरंत बदले ये सेटिंग। कई बार स्मार्टफोन में जरूरी मैसेज और अलर्ट मिलने में देरी होने लगती है, इसकी वजह से कई नए अपडेट मिस हो जाते हैं। इस परेशानी को दूर करने के लिए आपको कुछ बातों पर ध्यान देना होगा। सबसे पहले अगर आपके स्मार्टफोन में बैटरी सेवर फीचर ऑन है तो इसे बंद कर दें। जरूरत पड़ने पर ही इसका इस्तेमाल करें। कई बार बैटरी लंबी चलने चलाने के लिए फ़ोन में नोटिफिकेशन का डिले इस कारण से हो सकता है। इसी तरह अगर आपके फ़ोन में do not disturb mode on रहता है तो उसे डिसेबल करें। इस फीचर के ऑटो टर्न ऑन सेटिंग को भी ठीक करें। इसके अलावा अगर फ़ोन में नोटिफिकेशन मिलने में देरी हो रही है तो फ़ोन को रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर कोई भी तरीका काम नहीं कर रहा है तो आप नेट या वाईफाई कनेक्शन को भी चेक कर सकते हैं। इसके अलावा ज़रूरत के ही नोटिफिकेशन को ऑन रखें। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार special विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में रूस में भारत के नए राजदूत कौन बने हैं? ऑप्शन ए है विनय कुमार, ऑप्शन बी है तरनजीत सिंह संधू, ऑप्शन सी है पशुपति कुमार, ऑप्शन डी है श्रीकांत वर्मा। इसका सही उत्तर है विनय कुमार। भारत के पहले इंडोर एथलेटिक्स और जलीय केंद्रों पर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? ऑप्शन ए बेंगलोर, ऑप्शन बी है भुवनेश्वर, ऑप्शन सी है रांची, ऑप्शन डी है नई दिल्ली। इसका सही उत्तर है भुवनेश्वर। संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स टाइगर ट्रायम्फ 24 भारत और किस देश के बीच शुरू हुआ है? ऑप्शन ए अमेरिका, ऑप्शन बी है जापान, ऑप्शन सी है फ्रांस, ऑप्शन डी है साउथ कोरिया। ऑप्शन इसका सही उत्तर है अमेरिका। बिहार में अधिकतम साक्षर कौन है? ऑप्शन ए शहरी पुरुष, ऑप्शन बी है ग्रामीण पुरुष, ऑप्शन सी है शहरी महिला, ऑप्शन डी है ग्रामीण महिला। इसका सही उत्तर है शहरी पुरुष। बिहार के जीटी रोड का क्या नाम है? ऑप्शन ए है एनएच एक, ऑप्शन बी एनएच दो, ऑप्शन सी एनएच तीन, ऑप्शन डी है एनएच चार। इसका सही उत्तर है एनएच दो। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है गोनर शर्मा, नुन्नू, गोलू कुमार, मोहम्मद साकिर हुसैन, रंजीत मिश्रा, बाबूलाल मरांडी, रविशंकर। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बिहार दिवस पर आप क्या संदेश देना चाहेंगे? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।